Hello welcome to my YouTube channel Ritik technical support. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे Money View Me Loan Reject Kyo Hota Hai. काफ़ी लोगों का ये डाउट था कि आपने loan के लिए अप्लाई किया है बट आपका loan जो है वो रिजेक्ट हो गया है। ओके, Loan Reject Kyo Hota Hai इसके ऊपर मैं आपको पूरा डिटेल में बताऊंगा। सो फर्स्ट ऑफ ऑल, अगर आपने अभी तक Money View एप्लीकेशन को इंस्टॉल नहीं किया होगा तो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और अगर आप loan लेते टाइम पे हमारा Referral Code यूज़ करते हैं तो आपको पाँच हज़ार रुपये का बोनस मिलेगा। ठीक है, अब देखिए Loan Reject होने का सबसे बड़ा रीज़न ये होता है कि आपका क्राइटेरिया क्राइटेरिया क्या होता है इसमें कि अगर आप सोचिए यहाँ पे कि मैं अप्लाई करता हूँ loan के लिए, मैंने अपना नाम डाला, अपना सरनेम डाला, ग्रेजुएट हूँ मैं, और अमाउंट डाल लिया। ठीक है, अब देखिए एम्प्लॉयमेंट भी मैं यहाँ पे डाल लेता हूँ, मंथली इनकम भी मैं डाल लेता हूँ। अब यहाँ पे गेट ऑफर पे मैं क्लिक करूँगा, अपना पैन कार्ड मैं ऐड करता हूँ। अब अगर मेरा पैन कार्ड जो है, अगर मैंने ऑलरेडी कोई loan लिया था और उसका ईएमआई काफ़ी लेट मैंने पे किया, उसकी वजह से मेरा क्रेडिट कार्ड का जो स्कोर रहता है, क्रेडिट कार्ड की बात नहीं करूँ तो क्रेडिट स्कोर जो रहता है वो काफ़ी कम हो गया। क्या करती कंपनीज कि कभी-कभी आप लोग अगर इन मतलब कभी आप लेते हैं ना loan और अगर आप डू कर देते उसको, मतलब लेट कर देते पेमेंट करने में या फिर पेमेंट नहीं कर पाते आप लोग, तो आपका क्रेडिट स्कोर काफ़ी बिगाड़ देते हैं वो लोग। अब क्रेडिट स्कोर अगर आपका बिगड़ चुका है तो आपको loan यहाँ पे नहीं मिलता। ठीक है, और क्रेडिट मतलब अगर आपको loan मिल भी गया बट आपने अप्लाई करा, आपको ठीक है ऑफर भी मिल गया loan का, अब आपने जो भी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किया बट वहाँ पे अगर आपका Loan Reject होता है तो वो डिपेंड करता है कि आपने जो इन्फॉर्मेशन दिया था उसमें कहाँ पे मिस्टेक हो गई। ओके, अगर ऐसा केस है तो आपको स्क्रीन पे नंबर दिख रहा होगा Money View कस्टमर केयर का, आप इस नंबर पे बात करके अपनी प्रॉब्लम को उनके साथ साझा कर सकते हैं, देन आपको वो पर्सनली गाइड कर देंगे कि आपने कहाँ पे मिस्टेक किया था। ठीक है, सो टॉपिक इज कवर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।